हेलो दोस्तों, स्वागत है Vishwas Farm के यूट्यूब चैनल पे। और आज हम फिर एक वीडियो बना रहे हैं जिसमें हम मटर की खेती के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, मटर की खेती के लिए मैंने दो वीडियो ऑलरेडी बना चुका है, ये तीसरा वीडियो है। और इस वीडियो में आप मटर के पौधों में देख सकते हैं फूल और फल दोनों ही आ चुके हैं। इस मटर की खेत की बुआई हमने जो है दस अक्टूबर को किया था। तो दस अक्टूबर से लेके आज सत्ताईस दिसंबर पहुंचने वाला है। ये करीबन तीन महीने, लगभग तीन महीने के पौधे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो मटर में हमने लगाई है, उस मटर के जो बीज था, धनिया सीड्स का था, और उस मटर को लगाने की सारी विधि को मैंने वीडियो मटर की खेती के वीडियो एक में और उसके बाद उसमें खाद करने के प्रोसेस के बारे में वीडियो दो में, दोनों की जानकारी मैंने दे दी है। दोस्तों, मैंने वीडियोस में ही सारी जानकारी देने की कोशिश आप लोगों से की कोशिश किया है। यदि फिर भी आप लोगों के मन में कोई सवाल हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और ये मटर की जो लाइनें देख रहे हैं आप, ये करीबन सौ मीटर के आसपास लंबी लाइनें हैं। और हमने जो है मटर के मटर को ड्रिप और बिना ड्रिप दोनों में ही लगाने के बारे में आप लोगों को बताया है, जिसमें ड्रिप की फसल कैसी होती है और बिना ड्रिप में जब आप मटर की बुआई करेंगे तो उसमें कैसे आपका मटर का खेती होगा, उसके बारे में इस वीडियो में आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये जो आप देख रहे हैं खेत, इसमें ये ड्रिप में लगी हुई है। जब पौधे इसमें लंबे हो गए तो हमने इसमें रस्सी लगा दी ताकि ये पौधे मतलब ज़मीन से सट ना जाए, ताकि सीधे रहें। और इसमें दवाई वगैरह करने से अच्छा इसमें हमको इसमें पौधे में कीड़े मकोड़े कम लगेंगे और मटर तोड़ने में भी आसानी होगी। ठीक है, ये देख सकते हैं आप मटर की किस तरह से आप यहाँ पे मटर फला हुआ है। दोस्तों, अभी मटर का मार्केट रेट जो है, अभी मार्केट में जो है मटर का रेट तीस से चालीस रुपये के जी बिक रहा है। और जो ये मटर का खेत आप देख रहे हैं, इसमें मटर आ चुके हैं और पंद्रह से बीस दिन में, पंद्रह दिन में ही ये मटर पूरे तैयार हो जाएंगे तोड़ने के लिए और पंद्रह दिन के बाद हम इसको मार्केट ले जा सकेंगे।
दोस्तों, मैं सोच रहा था कि मैं इसी वीडियो में फिर से सारी प्रोसेस को बताता, ज़मीन तैयार करने के बारे में, जैविक खाद के बारे में, फिर मटर लगाने के तरीके, सारी चीज़ों को मैं सोचा था कि इसी वीडियो में मैं जोड़ दूँ, लेकिन अगर मैं ऐसा करता तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता और जिससे कि आप लोगों को भी परेशानी होता फिर से दोबारा से सभी चीज़ों को देखने के लिए। जो पुराने सब्सक्राइबर हैं उन्होंने तो देख ही चुका है मटर की खेती के बारे में, तो जो नए लोग हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वो जाके पिछली वीडियो को भी देख लें, क्योंकि आ, सारी चीज़ों को बार बार हर वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं है। तो ये जो ड्रिप के हैं उसका आप देख सकते हैं, और अब हम बिना ड्रिप में किस तरह से मटर के फल आए हैं उसको भी देख लेंगे थोड़ा सा। ये देखिए यहाँ पे बगल में गोभी लगी है और इस तरफ आपने क्यारी, छोटी-छोटी क्यारी बना के बिना ड्रिप के ही मटर का बुआई किया था। इसमें भी पौधे में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, सारे पौधे एक ही जैसे हैं और इसमें भी काफ़ी अच्छा इसके पौधों का ग्रोथ है और फल आ चुके हैं इसमें भी। तो ये आप छोटा-छोटा क्यारी बना के, ताकि इसमें आप अच्छे से इसमें पानी का सिंचाई कर सकें और बाकी बहुत सारी बेनिफिट होती है। मैं छोटी क्यारी बनाने के लिए इसलिए कहता हूँ ताकि उसमें पानी निकालना भी आसान हो और पानी डालना भी आसान हो। तो ये आप देख सकते हैं बिना ड्रिप का था, इसमें भी पूरा फ्लावरिंग हो चुका है, फूलों फूल भर चुके हैं, फल, फल आने वाले हैं इसमें भी। तो वीडियो से देखने के बाद आप लोगों को अगर कोई फ़ायदा मिलता है दोस्तों तो अपने अन्य किसान भाइयों को भी आप सेंड करिएगा, उनको जानकारी दीजिएगा ताकि सभी कोई अच्छा मुनाफा कमा सके। क्योंकि हमारा इंडिया तो कृषि प्रधान देश है, तो अगर सही तरीके से खेती करेंगे तो अच्छा मुनाफा हम कमा सकते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।